तो हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। टाइम हो रहा है साढ़े छः बजे का और बच्चों के स्कूल का टाइम चेंज हो गया है और कल ही मैं मायके से आई थी और आज आते ही मैंने अपना <laughs> मतलब टाइम टेबल बना लिया है। सुबह उठते ही मैंने पानी वगैरह भर दिया था, चाय वगैरह पी है और अब जस्ट मशीन लगा दी थी तो कपड़े वगैरह जो वॉश करने थे वो आधे हो चुके हैं, मशीन लगी हुई है। अभी आ गई हूँ किचन में, तो किचन को थोड़ा सा समेटती हूँ, उसके बाद बच्चों के लंच की और ब्रेकफास्ट की तैयारी करती हूँ। चलते हैं।
तो यहाँ पर सुबह सबसे पहले मैं बर्तन लगा लेती हूँ, जैसे कि मैं पहले लगाती थी और किचन काफ़ी ज़्यादा साफ़ सुथरा हो चुका है पहले की बजाय। वैसे ही पहले भी मैं साफ़ सुथरा रखती थी, लेकिन अभी क्या है नए नए डब्बे लगे हुए हैं, स्लैब पर जो कवर है वो नए लगा दिए गए हैं, तो थोड़ा सा चेंज हुआ है और थोड़ा सा अच्छा भी लगता है। तो ये बर्तन लगा लेती हूँ, उसके बाद मैंने बाहर मशीन भी लगा रखी है, तो कपड़े भी साथ साथ के निकाल कर लेकर आ जाऊँगी। और बच्चों का स्कूल का टाइम पौने आठ बजे के हो गया है, तो अभी जल्दी नहीं है खाना वगैरह बनाने की। तो आज सब्ज़ी बनाऊँगी आलू बैंगन की और रोटियाँ बनाऊँगी सिंपली। उसके बाद आपके साथ शेयर करती जाऊँगी कि, कि क्या काम करती हूँ। अभी मेरी बेटी फ़िलहाल सोई हुई है, तो फटाफट से मैं बर्तन स्टैंड पर लगा लेती हूँ। दीदी ने अपना सारा काम निपटा लिया है, वो जल्दी उठ जाती है, दूध वगैरह निकालती है। अभी भैंस भी थोड़ा लेट ही दूध देना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन उन्होंने दूध वगैरह निकाल दिया था। तो यहाँ पर मैं आ गई थी, एक बार स्लैब को पूछ लेती हूँ अच्छे से, आप देख सकते हैं। और जो किचन की लाइट है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और मैं हमेशा कर, चेंज करवाने के बारे में सोचती रहती हूँ, लेकिन चेंज नहीं करवा पाती। लाइट तो मतलब एलईडी लाइट काफ़ी ज़्यादा रखी हुई है घर पर, और नौ वाट की भी हैं, पंद्रह वाट की भी, अठारह वाट की भी, लेकिन लगाने में मतलब जब भी चेंज करने का वो होता है तो उस टाइम पर मैं भूल जाती हूँ। तो यहाँ पर दूध की बाल्टी आपको दिखाई दे रही होगी, तो मैं दूध वगैरह भी परो दूँगी साथ साथ ही। और यहाँ पर आज बनाऊँगी आलू बैंगन। तो ये बैंगन छोटे छोटे आकार के थे, काफ़ी अच्छे भी थे, क्यूट क्यूट से थे। इस तरह के बैंगन जो भरवा बैंगन बनते हैं अच्छे लगते हैं, लेकिन इनको टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है भरवा बैंगन में। और बच्चों को बैंगन बिल्कुल भी पसंद नहीं होते, तो उनको आलू बैंगन ही बनाने पड़ते हैं, क्योंकि जब भी उनका लंच पैक करूँगी तो उसमें मैं आलू आलू ही डालूँगी सब्ज़ी के अंदर, अदरवाइज़ वो। और यहाँ पर मेरी बेटी उठ चुकी है, आप देख सकते हैं, और उसको फीवर हो रहा था तो मैंने इसको स्कार्फ लगा दिया था। ये जो टोपला था वो नहीं ओढ़ रही थी, तो मैंने इसको ये बाँध दिया है, थोड़ी देर ठीक रहेगी, इसको बांधे रखेगी। और यहाँ पर बच्चे भी उठ चुके थे और बच्चे कर रहे थे मस्ती। बच्चे अभी सुबह सुबह पढ़ाई करने स्टार्ट कर देते हैं, दो तीन दिन से इन्होंने अपना रूट चेंज कर लिया है। ठीक बात है, पढ़ना भी चाहिए, तो सुबह सुबह ही पढ़ रहे हैं और सुबह का पढ़ा हुआ याद भी रहता है। तो ये यहाँ पर अपनी।
पढ़ाई में लगे हुए थे और मेरी बेटी उठ चुकी थी तो मैं इसको बैठाने के लिए आई थी यहाँ पर, लेकिन ये नहीं मान रही थी और मुझे इनका लंच बनाना था। तो लेट हो रहा था, लंच बनाऊँगी जाकर और बाहर मशीन भी सीटी लगा रही है तो उसके भी कपड़े निकाल कर आती हूँ मैं। बाहर ताज़ी पानी आ रहा है और यहाँ पर मैं आ चुकी थी मशीन से कपड़े निकाल कर उनको सुखाने के लिए। ताज़ी पानी आता है तो पता भी नहीं चलता क्योंकि बिल्कुल गरम गरम सा ही आता है ये सुबह सुबह। ट्वेल्व चल जाता है, एक घंटे अब आएगा फिर बारह बजे के बाद पूरे दिन आएगा। तो मैं सुबह सुबह ही वॉश कर लेती हूँ क्योंकि बारह बजे के बाद आलस्य आ जाते हैं और वॉश करने का मन बिल्कुल भी नहीं करता। तो यहाँ पर मैं अपनी ड्यूटी में लग चुकी हूँ, मायके से थकी हारी आई थी और ससुराल में आकर फिर अपनी ड्यूटी यहाँ पर मैंने अपनी लगा ली है। बस हर औरत के नसीब में काम ही काम होता है, कहीं भी जाए काम। और मैं <laughs> मुझे तो कुछ लोग होते हैं ना, मायके में आराम मिलता है, मायके में भी तभी जाना पड़ता है क्योंकि वैसे तो कोई भेजता वगैरह है नहीं। वैसे मायके में तभी जाते हैं, मम्मी बीमार हो जाती है, भाभी अगर किसी इमरजेंसी या भाभी को डिलीवरी वगैरह हुई थी तब गए थे रहने के लिए, तो तभी जाते हैं, अदरवाइज़ एक दिन ही खड़ा खड़ा जाया जाता है क्योंकि बच्चे पढ़ने लग जाते हैं, फैमिली बड़ा हो जाता है, तो बस ऐसा ही जाया जाता है। और तब हमारी मम्मी जी थी यहाँ पर, तो फिर भी मैं चली जाती थी, दो तीन दिन रहकर आ जाती थी क्योंकि पीछे की टेंशन नहीं हुआ करती थी। और अब तो जाने का मन भी नहीं करता है क्योंकि पीछे घर में काम पड़े रहें, हम निकल जाएं यहाँ से तो ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि पापा जी हैं, दादाजी भी हैं और लोग तो सभी ड्यूटी पर चले जाते हैं, लेकिन इनको भी पीछे संभालने वाला कोई चाहिए। और काम इतना ज़्यादा है यहाँ की, सुबह दीदी स्कूल जाती है तो इतना सारा काम करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। वो कह रही थी कि मैं सुबह तीन बजे उठकर काम कर कर जाती थी और साढ़े सात बजे स्कूल में पहुँचती थी।
तो वो काम करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता था, इसी वजह से मैं ज़्यादा दिन वहाँ पर नहीं रुक पाई। तीन दिन के तो छुट्टी थी और वो दो दिन ही परेशान हुई है और मैं मन, मतलब मंगलवार को दोपहर में आ गई थी। शाम का तो काम मैंने कर लिया था, लेकिन सुबह का तो उसे करके जाना था और सोमवार को भी वो करके ही गई थी। तो दो दिन वो काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हुई, बट क्या कर सकते हैं, अचानक से मायके से बुलावा आएगा तभी जाना पड़ा। दोनों सास बहू बीमार थी और काम करने वाला कोई नहीं था, छोटी बेटी भी थी, इसी वजह से मैं चली गई। और बहन आ नहीं सकती क्योंकि सभी अलग-अलग हैं और हम यहाँ दो प, दो हैं, इसी वजह से मम्मी हमें बुला लेती है, अदरवाइज़ वो बिल्कुल भी छोड़कर नहीं आ सकते अपने घरों को, क्योंकि जब एक एक फैमिली में हो जाते हैं तो वैसे भी छोड़ा नहीं जाता है, अपना घर इतना ज़्यादा लग जाता है। और मेरे से जो बड़ी वाली बहन है वो तो फिर भी आ जाती है क्योंकि उसकी सास नहीं है, ससुर हैं, ससुर जेठानियों के पास खाना खा लेते हैं और जिया जी बाहर रहते हैं तो वो अपने एक बच्चे को लेकर आ जाती हैं। उनकी जेठानियाँ अच्छी हैं, रख लेती हैं दूसरे बच्चे को मतलब स्कूल भेज कर, तो वो एक दो दिन के लिए वो आई थी, तब बड़ी मम्मी एक्सपायर हुई थी तो तब भी वो ही आई हुई थी घर पर, तब भी आना था, तो इतने ज़्यादा दिन तो वो भी नहीं रुक सकती थी, तो इसी वजह से। तो बाहर का निपटाने के बाद मैं किचन में आ गई थी खाना बनाने के लिए। और यहाँ पर आ, मतलब सब्ज़ी वगैरह मेरी मतलब बन चुकी है
चलो रोटी खावा हैं?
और यहाँ पर मैं बना रही हूँ रोटियाँ।
के?
तो अभी बच्चों का लंच पैक कर देती हूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ, क्योंकि बच्चे अभी सब्ज़ी खाने में नखरा करेंगे और उस कहेंगे कि हमारे आलू आलू चाहिए। अब देख सकते हैं बहन की बेटी आई है, मैं कह रही थी कि मैं आपका लंच पैक कर दूँगी, अभी सब्ज़ी थोड़ी गर्म है, तो वो कह रही थी कि मुझे बैंगन नहीं खाने और हमारी यहाँ पर बहसबाजी हो रही थी, क्योंकि वो बिल्कुल भी सब्जियों को छाट छाट कर खाती है।
शक्ल दे तेरी। अपनी शक्ल देखी है? कपड़ा भी देख, तेरे कपड़ा भी इतना लागी तू भीज रही आदमी देख देख। सब किमी हाथ नीचे खाया करो। प्लीज़ प्लीज़ करने लाग रही।
अब आप देख सकते हैं इसका चेहरा कैसा हो रहा है। तो मैं कह रही थी अपना चेहरा देख कितना सुंदर कर रखा है, बिल्कुल पतला सा दुबला सा, सब्ज़ी खाने में काफ़ी ज़्यादा नखरे करती है।
ज्यू ज्यू बड़ी होती जाए ज्यू ज्यू अजीब सी शक्ल होती जा रही है।
इसको चटनी दे दो, चटनी कितना भी खा जाएगी, हरी मिर्ची छुपी हुई दे दो खा जाएगी, लेकिन सब्ज़ी खाने में इतनी ज़्यादा आनाकानी करती है।
या अपना बाहर वाले जल्दी।
तो कह रही थी कि मैं थोड़ी सी सब्ज़ी डालना, वो भी आलू आलू। तो मैं कह रही थी कि मैं तो भर कर टिफ़िन डालूँगी, क्योंकि टीचर होते हैं ना स्कूल में खिला देते हैं, बच्चे यहाँ पर मानते नहीं हैं बिल्कुल भी।
तेरे तो आता ही हैंडल आलू डाल हम्म।
तो बस यही हमारी बहसबाजी चल रही थी और उसके बाद उनका मैंने लंच पैक कर दिया था। तो वो कह रही थी कि मैं सब्ज़ी नहीं लेकर जाऊँगी, मेरा तो दही और अचार ही डाल दो। तो लेकिन मैंने सब्ज़ी भी उनकी डाल दी है, देखती हूँ खा कर आएगी वो नहीं खा के आएगी, क्योंकि टीचर खिला देते हैं वैसे स्कूल में। तो बस मैंने बच्चों का अब लंच पैक कर दिया है, उनको फटाफट से स्कूल भेजती हूँ। अभी फ़िलहाल मुझे इतना ही खाना बनाना है कि सभी का लंच पैक कर देना है और खाना मैं बाद में बनाती हूँ। उसके बाद मैं अपना झाड़ू वगैरह का स्टार्ट कर दूँगी काम। तो खाना वगैरह बनने के बाद मैं एक बार स्लैब को फिर पोंछ देती हूँ, तब भी मैं काम करती हूँ तो एक बार स्लैब को पोंछ देती हूँ, क्योंकि जब भी फिर मैं झाड़ू पोछा करूँगी तो मुझे इतनी दिक्कत नहीं आएगी, किचन क्लीन क्लीन रहती है तभी अच्छा लगता है। मेसी किचन मुझे बहुत ज़्यादा गंदी लगती है। और यहाँ पर मैं फॉयल पेपर ले रही थी और इनका मतलब दीदी का और उसका मेरे हस्बैंड का लंच मतलब डाल रही थी, क्योंकि उनका भी डाल कर रख देना है। अभी वो भी दीदी अभी साड़ी पहन रही है, आज साड़ी पहन कर जानी है, वेनसडे को वो साड़ी पहन कर जाते हैं ड्यूटी पर मतलब स्कूल में, तो थोड़ा टाइम लगता है। और बस भी बच्चों की आ चुकी थी और बस अभी मैं फटाफट से उसका लंच पैक कर देती हूँ। उसके बाद जिया जी भी आ गए थे तो उनके लिए चाय बनानी है मुझे, और फिर मैं भी दूसरी चाय साथ साथ पी लेती हूँ और उसके बाद लग जाऊँगी अपने काम में, झाड़ू पोछे बर्तन वगैरह में। तो इसी तरह से मेरा काम। तो यहाँ पर मैं दूध भी साथ साथ में डाल दिया था और इसको बाल्टी को धो दूँगी, जितने भी बर्तन होंगे हबी के हबी धो दूँगी। हम लेट खाना खाएँगे तब कर देंगे। और जिया जी आ गए थे तो मैं उनके लिए चाय भी रख दी थी, मेरे हस्बैंड भी पियेंगे, मैं भी पीऊँगी, पापा जी भी पियेंगे। तो दूसरी चाय हम तीनों ही चारों लोग ही पी लेते हैं, क्योंकि हम इस टाइम खाना नहीं खाते, फिर ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे खाना खाएंगे। और क्या होता है ना, तब भी थकान होती है तो चाय अच्छी लगती है, और सर्दियों में चाय तो जान होती है बस। तो यहाँ पर मैं डाल रही थी दीदी का लंच और ये आ गई दीदी, आप देख सकती हैं। और सर्दियाँ होना स्टार्ट हो गई हैं तो ब्लेजर कोट वगैरह स्टार्ट निकाल दिए हैं, तो स्टोल ब्लेजर वगैरह ओढ़ कर जाती हैं और ठंड लगती है वैसे भी बस से जाते हैं तो वहाँ पर निकाल लेते हैं अगर इनको गर्मी लगती है तो। तो बस वो अपना लंच लेकर निकल चुकी थी और यहाँ पर मैं चाय बना रही हूँ और मेरी चाय भी बन चुकी है। तो बस फटाफट से पी लेते हैं चाय और फिर मिलती हूँ मैं आपसे।
हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। और टाइम हो गया है सवा आठ बजे का, बच्चे वगैरह स्कूल चले गए हैं और उनका लंच वगैरह मैंने पैक करके दे दिया था। अभी पशुओं को लेट नहलाते हैं तो बाहर का कुछ भी काम नहीं निपटा है, बस कपड़े धो दिए हैं। और अभी मैं करूँगी अंदर का काम स्टार्ट। सर्दियों में लेट ही काम स्टार्ट होता है वैसे। और कल मैं अपने मायके से यहाँ पर आई थी, तो अब अपने रूटीन में मुझे लग जाना है। बच्चों के कपड़े वगैरह इधर उधर हो रहे हैं तो एक बार मैं इनको मेंटेन कर देती हूँ और फिर उसके बाद आपके साथ शेयर करती रहूँगी जो भी मैं काम करती रहूँगी। तो वीडियो में बने रहना आप। तो सबसे पहले जो बिस्तर वगैरह थे, सर्दी में काफ़ी सारे बिस्तर वगैरह मतलब निकल जाते हैं, कंबल वगैरह कंबल वगैरह हमारे यहाँ पर ठंड भी ज़्यादा होती है हरियाणा में, और मायके में तो और भी ज़्यादा होती थी क्योंकि वहाँ पर ठंडा मतलब है, जैसे खेतों में रहते हैं तो वहाँ पर जैसे फवारे वगैरह चलते हैं तो और भी ज़्यादा ठंड होती है यहाँ की बजाय। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कपड़े वगैरह अच्छे से लगा लेते हैं। बच्चे स्कूल गए हैं तो बच्चों का जो मतलब चीज़ें होती हैं इधर उधर, कपड़े जो होते हैं इधर उधर फेंक कर चले जाते हैं। मैं दिखा देती हूँ एक बार आपको। और बेटी को थोड़ा सा मतलब तबीयत ख़राब हो रही है।
तो यहाँ पर सबसे पहले जो भारी भारी कंबल होते हैं, अभी सर्दियों में ये काम और हो जाता है, कंबल वगैरह गर्मियों में ये चीज़ें तो नहीं होती हैं, हल्के फुल्के कंबल यूज होते हैं जो कि आराम से तह वगैरह हो जाते हैं। तो इन कंबल को भी मैं तह कर लेती हूँ और एक कंबल तो मैं यहीं पर रख देती हूँ क्योंकि मेरी बेटी सो जाती है दोपहर में, तो और हम भी अगर सोते हैं लेटते हैं तो ठंड लगती है, तो फिर बार बार में नहीं उठा के लेकर आने पड़ेंगे। और सभी जो भी कंबल होते हैं उनको मैं रख देती हूँ अंदर उसमें पेटी के ऊपर, और ये मतलब जो होते हैं उनको पेटी के ऊपर रख दूँगी और एक कंबल को मैं यहीं बेड के ऊपर रख लेती हूँ क्योंकि बेटी दोपहर में सोएगी। उसके बाद मैं देखती हूँ अपने बेटे की अलमीरा, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मेसी हो रही थी और क्योंकि मैं तीन चार दिन यहाँ नहीं थी तो वो अपने कपड़े खुद निकालता और इधर उधर फेंक देता और बच्चे ऐसे ही होते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले बेडशीट को अच्छे से ठीक कर लेती हूँ और इस बेड पर मैं नहीं थी तो कोई नहीं सोया करता था क्योंकि मेरे हस्बैंड चारपाई पर सोते थे। ये बेड ऐसे के ऐसे ही पड़ा हुआ था, तो आज शाम को हम सोए थे तो ये थोड़ा ऐसा हो रहा है, तो इसको मैं अच्छे से कर लेती हूँ। तो ये बेड मैंने कर दिया है अच्छे से, इसी तरह से चारपाई डली हुई है और अब बड़ी वाली चारपाई डाल दी है क्योंकि मेरा बेटा जिद करता है सोने की मेरे पास, तो मैं मेरी बेटी को लेकर सोती हूँ तो वो हस्बैंड के पास सोते हैं, क्योंकि हम बच्चों को फिर मना भी नहीं कर सकते। गर्मियों में ऐसे कह देते थे कि सर्दियों में सुलाएंगे, लेकिन क्या करें अभी दिक्कत भी है।
डबल बेड पर हम चारों लोग आ नहीं सकते और डबल बेड ऊपर भी डला हुआ है तो यहाँ पर सिंगल है तो इस पर मैं और मेरी बेटी सो जाते हैं और हस्बैंड के लिए चारपाई डली हुई थी, लेकिन अभी बड़ा ये पूरा पलंग है, पूरा बड़ा साइज़ का है तो इस पर दो आदमी आराम से सो सकते हैं तो इस पर हस्बैंड और बेटा सो जाता है। तो अभी मैं और मेरी बेटी आज पलंग पर सोए थे और रात को हस्बैंड और मेरा बेटा बेड पर सोए थे, क्योंकि मुझे पलंग कंफर्ट लगता है, बेटी के पढ़ने का डर नहीं रहता क्योंकि बेड की साइड में जगह है तो वो पढ़ सकती है और साइड में हमने टीवी ट्रॉली लगा रखी है जिसमें बच्चों की बुक्स वगैरह रखी हुई है। अभी ये रूम ज़्यादा गंदा इसलिए नहीं होता क्योंकि बच्चों की अलमीरा अलग बना दी है हमने जो मम्मी की थी उसे यूज कर लिया है बच्चों के कपड़े वगैरह, बच्चों की बुक्स वगैरह रखने के लिए। और ये जो आपको दिखाई दे रही है छोटी सी ये टीवी ट्रॉली बोलते हैं इसको, तो इसमें मैं मेरे बेटे बेटे के बस खिलौने डले हुए हैं, थोड़ी सी बुक्स वगैरह रखी हुई है और वो इतना गंदा करता भी नहीं है, वो अपना काम अपने अच्छे से मेंटेन कर लेता है, तो ये कमरा इतना मेसी नहीं रहता, अदरवाइज बहुत ज़्यादा मेसी रहता था ये कमरा। तो उसके बाद मैं आ गई थी साइड वाली जो अलमीरा थी उसको सही करने में और यहाँ पर मेरे बेटे के कपड़े इतने ज़्यादा रखे हुए थे, आप देख सकते हैं। इसमें से कुछ पैंट्स वगैरह हैं जिन जो उनको लूज हो रही हैं और जो काफ़ी थोड़ी बड़ी साइज़ की थी, तो इनको मैं साइड में रख रही हूँ। टेलर मास्टर के पास इन्हें डालनी पड़ेगी और इनको ठीक करवाऊंगी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा दुबला पतला हो गया है। अभी लॉकडाउन में कुछ बच्चे मोटे हुए हैं लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा पतला हुआ है, तो उनको मैं ठीक करवा लूँगी। पैंट्स जो काफ़ी ज़्यादा लूज हैं और घर के भी इतने ज़्यादा उसके पास कपड़े रखे हुए हैं और सर्दियों में वैसे भी कपड़े, जैकेट, कोट वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें निकल जाती हैं, तो अलमीरा भर जाती है वैसे भी। तो मैं उसको तह लगा कर रख रही थी। तो इसी तरह से इनको इनको तह लगा लेती हूँ और इस तरह से मेरा काम निपटता है। सुबह सुबह सारे रूम की क्लीनिंग वगैरह होती है। तो ये व्लॉग काफ़ी ज़्यादा लंबा होता जा रहा है, इसी को एंड करती हूँ और भी कंटिन्यू रहना। नेक्स्ट व्लॉग भी यहीं से स्टार्ट कर देती हूँ क्योंकि ये व्लॉग काफ़ी ज़्यादा लंबा हो गया और आप लोग बोर हो जाएंगे और हस्बैंड की ड्यूटी का टाइम हो रहा है। तो इस टाइम तक जैसे हस्बैंड ड्यूटी जाते हैं तब तक मेरा ये काम ख़त्म होता है, सबका लंच वगैरह बनाना, कपड़े वॉश करना और बाहर का झाड़ू वगैरह लगाना, बस यही होता है। आज तो झाड़ू भी नहीं लगी है क्योंकि पशुओं को नहीं नहलाया था अभी तक, तो इसीलिए मैंने वहाँ पर भी मतलब धोना होता है तो वो भी नहीं वॉश किया है। तो यहाँ पर बस ये चीज़ें की है। अभी अभी मेरे हस्बैंड का लंच मैंने पैक कर दिया था और अभी वो ड्यूटी के लिए निकलने ही वाले हैं। तो बस आज के व्लॉग को यहीं पर ख़त्म करेंगे, मिलेंगे एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अगर थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। इसी तरह की और अच्छी अच्छी वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो बेल के आइकन को प्रेस कर लेना, तब वीडियो डालती हूँ तब उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिलेगा और वहाँ से क्लिक कर कर आप मेरी वीडियो का एंजॉय कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही है, मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you.